तो नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल दोस्तों, मैं रजनी स्वागत करती हूँ आपका हमारे चैनल विद्या ज्ञानार्जन में। तो जैसा कि दोस्तों आपको पता है कि हम यहाँ पे रीट लेवल सेकंड की तैयारी कर रहे हैं और हम यहाँ पे unit eight पढ़ रहे हैं। unit eight के कुछ चैप्टर हमने कंप्लीट कर लिए हैं, कुछ चैप्टर बाकी हैं। भूआकृतिक प्रदेश पढ़ लिया, जलवायु पढ़ ली, प्राकृतिक वनस्पति पढ़ ली, वन्यजीव पढ़ लिए और बहुउद्देशीय परियोजनाएं पढ़ ली। आज हम पढ़ेंगे जनसंख्या, ठीक है। तो बिना देरी किए शुरू करते हैं जनसंख्या, हमारा टॉपिक भारत की जनसंख्या। देखो, हमारी पहली जनगणना दोस्तों अठारह सौ बहत्तर में हुई थी। अंग्रेजों के जब हम ब्रिटिश लोगों के अधीन थे तब उन्होंने पहली बार हमारी जनगणना करवाई थी। लॉर्ड मेयो थे जिन्होंने हमारी पहली बार जनगणना करवाने की कोशिश की थी। अब भारत की जनगणना दो हज़ार ग्यारह जो है, अभी दोस्तों दो हज़ार ग्यारह जनगणना के ही डाटा आने हैं। दो हज़ार इक्कीस हर दस साल बाद में नई जनगणना आती है, तो दो हज़ार बीस में नई जनगणना की गिनती शुरू हो गई थी, पर ये जो कोरोना के वजह से क्या हुआ कि इसे बीच में रोक दिया गया है। तो अभी डाटा आने में समय लगेगा, तो जब तक नए डाटाज नहीं आते हैं हमें दो हज़ार ग्यारह की जनगणना ही यहाँ पे पढ़नी पड़ेगी, क्योंकि क्वेश्चन इसी में से आएंगे। तो भारत की जनगणना दो हज़ार ग्यारह वर्ष अठारह सौ बहत्तर के बाद में पंद्रहवीं जनगणना है, और अगर अपन स्वतंत्रता के बाद से गिनते हैं तो यह सातवीं जनगणना है। जनगणना दो हज़ार बारह का जो शुभंकर होता है दोस्तों, एक शुभंकर बनाया जाता है, प्रतीक बनाया जाता है, तो वह है प्रगणक शिक्षिका, मतलब एक शिक्षिका की फ़ोटो है जो हाथ में कॉपी और पेन लिए हुए है, ठीक है। अब भारत जनगणना दो हज़ार ग्यारह का जो स्लोगन है, मतलब एक स्लोगन बनाया जाता है हर जनगणना का, तो वो है हमारी जनगणना हमारा भविष्य, ठीक है। भारत जनसंख्या की दृष्टि से विश्व में दूसरे स्थान पे है। हम सबको पता है कि पहले स्थान पे चाइना और दूसरे स्थान पे इंडिया है। अब ये चीज़ याद करने लायक है कि विश्व की कुल जनसंख्या की भारत में कितनी परसेंट जनसंख्या रहती है, सत्रह पॉइंट पाँच परसेंट जनसंख्या यहाँ पे रहती है, ठीक है। तो याद रखिएगा, कैसे याद रखेंगे हम कि सत्रह परसेंट जनसंख्या यहाँ पे रहती है, तो लगभग सत्रह पॉइंट पाँच परसेंट जनसंख्या। बहुत बार पूछते हैं कि विश्व की जनसंख्या की कितनी परसेंट जनसंख्या इंडिया में निवास करती है, सत्रह पॉइंट पाँच परसेंट। हम सबको पता है कि जनसंख्या में हम दूसरे नंबर पे तो आ गए, पहले नंबर पे आने में कुछ ही दिन शेष हैं, तो सत्रह पॉइंट पाँच परसेंट रहते हैं। सत्रह मतलब खतरा, अब इससे आगे बढ़ते ही हमारे लिए खतरा है, तो इस तरह से आप याद रखिएगा, सत्रह मतलब खतरा, ठीक है। अब देखिए हमारी कुल जनसंख्या कितनी है, एक सौ इक्कीस पॉइंट जीरो पाँच करोड़ हमारी कुल जनसंख्या है। अगर आप एक्चुअल डाटा याद करना चाहें तो ये है, कोई नहीं पूछता है दोस्तों, लगभग पूछी जाती है, तो एक सौ इक्कीस पॉइंट पाँच करोड़ हमारी कुल जनसंख्या है। इसमें से पुरुष कितने हैं, इक्यावन पॉइंट सैंतालीस। अगर आप एक्चुअल डाटा देखना चाहते हो तो इतने पुरुष हैं, और महिलाएं कितनी हैं, सौ में से इक्यावन पॉइंट सैंतालीस घटा देंगे तो बाकी जो आएंगे वो महिलाएं बच जाएंगे, अड़तालीस पॉइंट तिरपन महिलाएं हैं। ये ज़रूर पूछा जाता है कि कुल पुरुष कितने प्रतिशत है तो इक्यावन परसेंट पुरुष हैं और अड़तालीस परसेंट महिलाएं हैं, लगभग बता रही हूँ इक्यावन पॉइंट सैंतालीस परसेंट पुरुष है। तो दोस्तों थोड़ा सा ऐसा याद रखिएगा कि जैसे कि शुभ काम में हम इक्यावन रुपये देते हैं और हमारे यहाँ पे पुरुषों की जैसे जुआरी वगैरह की जाती है, तो मान लो कि पुरुषों की जुआरी कितने की होती है, इक्यावन रुपये की होती है, है ना। अपने राजस्थान में ये सब रिचुअल्स है। तो जैसे कि इक्यावन की जुआरी होती है तो पुरुष कितने हो गए, इक्यावन पॉइंट सैंतालीस परसेंट, है ना। बाकी आप महिलाओं के नहीं भी याद करेंगे तो चलेगा। क्यों चलेगा? क्योंकि अगर आपको पुरुषों की याद है तो आप सौ में से इक्यावन पॉइंट सैंतालीस माइनस कर देंगे तो बाकी बचेगी वो अपने आप महिलाओं की आ जाएगी, ठीक है। अब दोस्तों हमारे ग्रामीण जनसंख्या कितनी है, आप सबको पता है कि भारत गाँव का देश है, तो हमारे यहाँ पे शहरी जनसंख्या से ज़्यादा ग्रामीण जनसंख्या ही होगी, है ना। तो हमारी ग्रामीण जनसंख्या कितनी है, अड़सठ पॉइंट आठ परसेंट ग्रामीण जनसंख्या है हमारी, और शहरी जनसंख्या कितनी है, इकतीस पॉइंट दो परसेंट हमारे यहाँ पे शहरी जनसंख्या निवास करती है। तो आप एक याद कर लीजिएगा, इनमें से अड़सठ पॉइंट आठ परसेंट अगर गांव में निवास करती है तो अपने आप शहरों में कितनी हो जाएगी, सौ में से अड़सठ पॉइंट आठ घटा दोगे तो इकतीस पॉइंट दो हो जाएगी, ठीक है। इसके अलावा कुछ डाटा हमें जनसंख्या में याद करने हैं, वो क्या है कि जैसे सबसे पहले तो भारत में दशकीय वृद्धि वाले राज्य की, मतलब पिछले दस दशकों में, जैसे दो हज़ार ग्यारह की जनगणना हुई थी, उससे पहले दो हज़ार एक में जनगणना हुई, तो दो हज़ार ग्यारह से लेकर दो हज़ार एक में के दशक में, मतलब इन दस सालों में कौन से राज्य हैं जिन्हों जिनमें जनसंख्या की सबसे ज़्यादा वृद्धि हुई, तो ये कौन से राज्य हैं। सबसे पहला है दोस्तों मेघालय, फिर है अरुणाचल, फिर है बिहार और फिर है जम्मू कश्मीर, ठीक है। चार राज्य हैं, मेघालय, अरुणाचल, बिहार और जम्मू कश्मीर, ठीक है। तो ये चार वो राज्य हैं जिनमें दस सालों में जनसंख्या में सबसे ज़्यादा वृद्धि हुई। तो अगर आपको ये पूछा जाए कि दशकीय जनसंख्या वृद्धि दर हमारी कितनी रही है, तो वे वो ये है मेघालय, अरुणाचल, बिहार और जम्मू कश्मीर। छोटी सी ट्रिक मैं आपको मारवाड़ी में बता देती हूँ। हम बारिश को क्या बोलते हैं, मे, है ना, और आवे तो बीज बोए, ठीक है। ऐसे कुछ अगर आप थोड़ा सा मतलब मन में याद रखने के लिए एक ट्रिक हो जाती है। मे मतलब मेघालय, ठीक है, आवे मतलब ए जो पहला अक्षर आ रहा है अरुणाचल प्रदेश, है ना, बीज मतलब बिहार और जय मतलब जम्मू कश्मीर। तो थोड़ा सा ट्रिक है दोस्तों कि मे आवे तो बीज बोवा, मे मतलब बारिश होता है अपनी राजस्थानी लैंग्वेज में। तो थोड़ा सा मैंने जिस तरह से याद किया हुआ है उसी तरह से आपको बता रही हूँ कि कुछ ऐसे हम ट्रिक बना के थोड़ा सा याद कर सकते हैं कि मे आवे तो बीज बोवा। दशकीय वृद्धि दर कहाँ होगी दोस्तों, जहाँ पे खाने के लिए अनाज होगा। अनाज कब होगा, जब बीज बोएंगे, है ना। तो इसलिए इन राज्यों में भाई इन्होंने बारिश आई तो बीज बो दिए, इनके पास अच्छा अनाज था तो दशक में सबसे ज़्यादा जनसंख्या इन्होंने बढ़ा ली क्योंकि इनके पास खाने के लिए अनाज था, ठीक है। न्यूनतम जनसंख्या दशकीय वृद्धि दर मतलब दस सालों में चार राज्य जिनमें सबसे कम वृद्धि हुई है पिछले दस सालों में, तो कौन से हैं, नागालैंड, केरल, गोरा गोवा और आंध्रा। तो तो पहला ही पहला है दोस्तों नागालैंड, दूसरा है दोस्तों केरल, तीसरा है गोवा और चौथा है आंध्रा, है ना। तो इसकी क्या ट्रिक हो सकती है, इसके थोड़ा सा ऐसे बना रखी है जैसे नागा के गोरा आवे, है ना, ऐसे कुछ। तो नागा मतलब नागालैंड का है मतलब केरल, नागा का गोरा मतलब गोवा, आवा मतलब अरुणाचल प्रदेश। जैसे कि दोस्तों आपको सबको पता है कि हमारा जो उत्तर पूर्वी भारत है वहाँ पे अंग्रेज़ों ने ईसाई धर्म का बहुत सारा प्रचार किया है, है ना। तो ऑब्वियस सी बात है कि देखो मुस्लिम धर्म जो है वो जनसंख्या बढ़ाने में विश्वास करता है और हमारे ईसाई और हिंदू धर्म है ना वो जनसंख्या कम रखने में ही विश्वास करते हैं, है ना। तो यहाँ क्या हुआ, जैसे नागा मतलब नागालैंड, है ना, के मतलब केरल, गोरा मतलब अंग्रेज, आवे मतलब आ गया, है ना। तो अब क्या हुआ कि नागालैंड में जैसे अंग्रेज आ गए तो उन्होंने क्या किया, उन्होंने जनसंख्या घटाने की शिक्षा हमको दे दी, है ना। इसलिए यहाँ पे जनसंख्या में कमी हुई है दस सालों में। थोड़ी थोड़ी ट्रिक है दोस्तों, आप अपने साइड में लिखते रहिएगा ताकि आपको भी, क्योंकि इतने सारे डाटा हो जाते हैं हमें ऐसे याद नहीं होते हैं, तो इनके लिए कुछ ट्रिक हमें बनानी पड़ती है। तो ये तो हो गए दशकीय वृद्धि दर वाले राज्य, है ना। तो मैं आवे तो बीज बोवा और नागा के गोरा आवे, ठीक है। अब नागा के गोरा मतलब अंग्रेज आ गए इसलिए कम आ गई, और बारिश आ गई, बीज बो दिया, अनाज हो गया तो वृद्धि ज़्यादा हो गई, ठीक है। अब सर्वाधिक जनसंख्या वृद्धि वाले राज्य, अब देखोगे दोस्तों हमारे वर्तमान में, जैसे कि वर्तमान में जब तक दो हज़ार इक्कीस की जनगणना के डाटा हमारे पास नहीं आते हैं, हम सबसे ज़्यादा जनसंख्या उसे ही मानेंगे की जनगणना में लिखी गई है, है ना। तो सर्वाधिक जनसंख्या वृद्धि वाले चार राज्य, सर्वाधिक जनसंख्या वाले चार राज्य के वर्तमान में जहां सबसे ज़्यादा जनसंख्या है वो चार राज्य कौन से हैं, वो है पहला है उत्तर प्रदेश। आपको मन से भी याद होगा कि सबसे ज़्यादा जनसंख्या तो उत्तर प्रदेश में है, फिर है महाराष्ट्र में दोस्तों, फिर है बिहार और फिर है पश्चिम बंगाल, है ना। तो इसके इसकी क्या ट्रिक हो सकती है, इसकी उत्तर प्रदेश को जैसे आप हिंदी में लिखोगे तो ऐसे लिखोगे ना उत्तर प्रदेश, है ना। तो मैंने इस तरह से बनाया है, उमा बिहार से, जैसे बिहार से बंगाल गई, है ना, तो उ मतलब उत्तर प्रदेश, है ना, माँ मतलब महाराष्ट्र, बिहार मतलब बिहार और बंगाल मतलब बंगाल। अब थोड़ा थोड़ा तो दोस्तों आपको मन में रखना ही पड़ेगा कि जैसे सबसे ज़्यादा जनसंख्या कहाँ हो सकती है, भाई यू पी में हो सकती है, फिर है महाराष्ट्र में, फिर है बिहार में और फिर है बंगाल में। जो जितने कम ज़्यादा कम डेवलप्ड राज्य होंगे वहाँ पे ही जनसंख्या ज़्यादा हो सकती है, है ना, और या फिर बहुत ज़्यादा डेवलप होंगे वहाँ पे ज़्यादा हो सकती है क्योंकि लोग वहाँ पे रहना चाहेंगे। तो इसकी क्या है दोस्तों, उमा बिहार से बंगाल गई, क्यों गई, क्योंकि भाई इधर कोई था नहीं तो जनसंख्या वाले क्षेत्रों में वो चली गई, ठीक है। तो ये हो गए सबसे ज़्यादा वृद्धि वाले राज्य उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र, बिहार और बंगाल। अब है न्यूनतम जनसंख्या वाले राज्य। अब न्यूनतम जनसंख्या वाले राज्य कौन से हैं दोस्तों, एक तो सिक्किम, मिजोरम, अरुणाचल, गोवा, है ना। जो देखो अब इतना तो आप सोच ही सकते हो कि अगर किसी भी राज्य का क्षेत्रफल ही कम होगा तो वहाँ पर जनसंख्या ऑब्वियस सी बात है कम ही होगी ना, सबसे ज़्यादा रहने के लिए जगह ही नहीं है। तो अपना देखो सिक्किम और गोवा दो राज्य ऐसे हैं जो बहुत छोटे से हैं ना, तो दो तो ये हो गए, है ना। इसके अलावा मिजोरम, अरुणाचल प्रदेश दोस्तों ये पहाड़ी राज्य हैं और क्षेत्रफल भी इनके कम ही है, है ना। तो कौन से चार हो गए, सिक्किम, मिजोरम और और अरुणाचल प्रदेश और गोवा। तो आप इस तरह से बना सकते हैं इसका न्यूनतम जनसंख्या वाले कि सिम्मी सिम्मी आगी, आगी मतलब आ गई, है ना। तो सी मतलब सिक्किम, मी मतलब मिजोरम, सिम्मी, आ मतलब अरुणाचल प्रदेश, गो मतलब गोवा। थोड़ा सा आपको मन में रखना पड़ेगा कि हाँ ये वाले ही हो सकते हैं, तभी आपको ट्रिक याद रहेगी, नहीं तो ट्रिक भी याद नहीं रहेगी। तो न्यूनतम जनसंख्या कहाँ हो सकती है, जहाँ पे क्षेत्रफल बहुत कम हो। तो सिक्किम का क्षेत्रफल कम है, गोवा का क्षेत्रफल कम है और मिजोरम का भी कम है। अरुणाचल का तो फिर भी ज़्यादा है, लेकिन अरुणाचल में दोस्तों पहाड़ियाँ बहुत हैं, इसलिए रह, रहते वहाँ पे कम ही लोग हैं, है ना। तो इसका ये हो जाएगा सिम्मी आगी, है ना। तो ये हो गए हमारे न्यूनतम जनसंख्या वाले राज्य, ठीक है। तो चार हो गए हमारे अधिकतम जनसंख्या वाले, चार हो गए हमारे न्यूनतम जनसंख्या वाले। अब क्या हो गया दोस्तों, अब हो गया हमारा जनसंख्या घनत्व। जनसंख्या घनत्व कितना है हमारा, सबसे पहले तो यही बात आपको याद रखनी है कि हमारा जनसंख्या घनत्व कितना है, तीन सौ बयासी व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर है। यही बात कई बार पूछी जाती है कि वर्तमान में भारत का जनसंख्या घनत्व कितना है, तीन सौ बयासी व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर है। अब देखो सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व तो कहाँ पाया जाता है, सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व तो पाया जाएगा दोस्तों, ऑब्वियस सी बात है, जहाँ पे सबसे ज़्यादा जनसंख्या है वहाँ पे ही ज़्यादातर आएगा सर्वाधिक जन घनत्व, ठीक है। तो ऑब्वियस सी बात है सबसे ज़्यादा तो मिलेगा बिहार में, क्योंकि एक तो बिहार का अगर आप क्षेत्रफल देखें तो उत्तर प्रदेश तो फिर भी बड़ा है, बिहार उसके मुकाबले बहुत कम है, है ना। पश्चिम बंगाल में भी जनसंख्या तो इतनी ज़्यादा थी और आकार में इतना बड़ा है नहीं, ठीक है। तीसरा हो गया केरल और चौथा हो गया उत्तर प्रदेश, है ना। तो बिहार, पश्चिम बंगाल, केरल और यू पी, है ना, ये चार हैं जहाँ पे सबसे ज़्यादा जनसंख्या घनत्व पाया जाता है। तो इसका आप ऐसे बना सकते हो, बी पी क्या उतरा। आप जैसे अगर किसी पूछ रहे हो कि क्या आपका बी पी उतरा, तो इस तरह से आप पूछोगे बी पी क्या उतरा, है ना। तो बी पी मतलब बिहार, पी मतलब पश्चिम बंगाल, क मतलब केरल और यू उत्तरा मतलब उत्तर प्रदेश, ठीक है। तो भाई जहाँ पे जनसंख्या घनत्व ज़्यादा है दोस्तों, जहाँ पे जितने ज़्यादा लोग रह रहे हैं, है ना, रहने के लिए जगह कम है, वहाँ पे क्या होगा, पॉल्यूशन भी ज़्यादा होगा, समस्याएं भी ज़्यादा होंगी, बीमारियाँ भी ज़्यादा होगा, तो क्या हो जाएगा फिर बी पी हो जाएगा आदमी को। तो हम पूछेंगे बी पी क्या उतरा, है ना, मतलब बिहार, पश्चिम बंगाल, केरल और उत्तर प्रदेश, ठीक है। अब है न्यूनतम जनसंख्या घनत्व वाले राज्य के न्यूनतम वाले कौन से हैं जहाँ पे सबसे कम जनघनत्व पाया जाता है। तो अपन ने अभी जनसंख्या में पढ़ा था कि अरुणाचल प्रदेश में एक तो सबसे कम जनसंख्या थी, ठीक है, एक सिक्किम भी था उनमें। तो ऐसे ही कुछ राज्य आ जाएंगे जिनमें भाई अगर जनसंख्या ही कम है तो घनत्व भी इनमें ही कम होगा। तो सबसे कम तो है दोस्तों अरुणाचल प्रदेश में सत्रह व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर पर रहते हैं। मतलब एक वर्ग किलोमीटर का औसत निकालें तो एक किलोमीटर में सिर्फ सत्रह व्यक्ति यहाँ पे रहते हैं। और भारत में कितने रहते हैं? तीन सौ बयासी औसत निकाला जाए तो, लेकिन अरुणाचल प्रदेश में कितने हैं? सत्रह। तो क्या हो गया? अरुणाचल प्रदेश, मिजोरम, सिक्किम और मणिपुर। देखो चार, ये जो चारों राज्य हैं वो उत्तरी पूर्वी भारत के ही हो गए, क्योंकि दोस्तों उत्तरी पूर्वी भारत जो है हमारा बहुत ज़्यादा कम डेवलप है, ऊपर से वहाँ पे पहाड़ियाँ वगैरह ज़्यादा है, है ना, तो वहाँ पे जनसंख्या थोड़ी कम ही पाई जाती है, है ना। तो कैसे याद करोगे कि जैसे जनसंख्या घनत्व कम है मतलब लोग कम हैं, लोग कम हैं तो हम क्या कह रहे हैं, अपनी अम्मी को बोल रहे हैं अम्मी अम्मी सिम, है ना, तो अम्मी सिम दो ताकि यहाँ पे तो कोई रहता नहीं है, तो सिम दो ताकि मैं फ़ोन से किसी और से बात कर सकूँ, क्योंकि भाई जनसंख्या घनत्व कम है तो मन नहीं लगता, तो मन नहीं लगता तो हमें कोई ना कोई चाहिए बात करने के लिए। तो ए मतलब अरुणाचल प्रदेश, मी मतलब मिजोरम, सी मतलब सिक्किम और मैं मतलब मणिपुर। तो क्या बोलोगे आप? अम्मी सिम, ठीक है। ये हो गया हमारा न्यूनतम घनत्व का। अदरवाइज मत लीजिएगा दोस्तों, जनसंख्या के डाटा इतने होते हैं याद नहीं होते हैं, इसलिए मैंने थोड़ी थोड़ी ट्रिक बना रखी है कि कैसे भी ये डाटा याद हो जाए, ठीक है। क्योंकि ये फिक्स्ड होता है दोस्तों कि जनसंख्या में से क्वेश्चन आते ही आते हैं, है ना, हर एग्ज़ाम में दो या तीन क्वेश्चन आते ही आते हैं। तो ज़रूरी है कि हमें भारत और राजस्थान दोनों की जनगणना याद होनी चाहिए। तो मेरा आपसे वादा है कि मेरा ये वीडियो अगर आपने पूरे ध्यान से देखा और दो तीन बार अगर रिवाइज़ कर लिया तो आपका जनगणना में से कोई भी क्वेश्चन गलत नहीं होगा, ठीक है। अब पढ़ते हैं हम लिंगानुपात। लिंगानुपात मतलब हज़ार पुरुषों पे महिलाओं की संख्या कितनी है, है ना। तो औसत जो भारत का लिंगानुपात है वो है नौ सौ तैंतालीस, मतलब हज़ार पुरुषों पे हमारे नौ सौ तैंतालीस महिलाएं हैं, है ना। अब है सर्वाधिक लिंगानुपात वाले राज्य, तो ऑब्वियस सी बात है दोस्तों जहाँ पे जन साक्षरता ज़्यादा होगी, है ना, पढ़े लिखे लोग ज़्यादा होंगे, वहाँ पे ही लिंगानुपात ज़्यादा होगा, मतलब महिलाओं की संख्या पुरुषों के मुकाबले ज़्यादा होगी, है ना, क्योंकि वहाँ पे ये जो अंधविश्वास वगैरह होते हैं वो वहाँ पे उतने ही कम होंगे, तो ऐसे नहीं है कि लड़की कम माना जाएगा। तो सबसे ज़्यादा लिंगानुपात वाले चार राज्य हैं। देखो सबसे ज़्यादा साक्षर भी हमारा केरल, तमिलनाडु यही है। तो कौन सा है फर्स्ट? केरल, तमिलनाडु, आंध्रा, मणिपुर। अब इनकी मेरे पास कोई ट्रिक नहीं है, आपको याद करना ही पड़ेगा, या फिर थोड़ा सा आप इस तरह से पूछ सकते हैं कि सर्वाधिक लिंगानुपात मतलब लिंगानुपात क्या हुआ, हज़ार पुरुषों पे महिलाएं, तो हम यही तो पूछ रहे हैं कि हज़ार पुरुषों पे महिलाएं कितनी है, है ना। तो आप इस तरह से बना सकते हैं इसका कितने आम, क मतलब केरल है ना, त मतलब तमिलनाडु, अ मतलब आंध्रा, म मतलब मणिपुर। अदरवाइज नहीं लेना है, सिर्फ ट्रिक है कि कितनी महिलाएं, तो आप पूछ सकते हो, आप बोल सकते हो कितने आम, कितने आम मतलब क मतलब केरल, त मतलब तमिलनाडु, अ मतलब आंध्रा, म मतलब मणिपुर। ये चार राज्य हैं जहाँ पे महिलाओं की संख्या लिंगानुपात ज़्यादा है। केरल में दोस्तों हज़ार पुरुषों पे एक हज़ार चौरासी महिलाएं, एकमात्र अपना ऐसा राज्य है जहाँ पे मतलब हज़ार से ऊपर महिलाएं हैं। तमिलनाडु में दोस्तों हज़ार पुरुषों पे नौ सौ छियानवे महिलाएं हैं, आंध्रा में नौ सौ तिरानवे महिलाएं हैं, मणिपुर में नौ सौ बानवे महिलाएं हैं। अब है न्यूनतम लिंगानुपात वाले राज्य कि सबसे कम लिंगानुपात कहाँ है, तो अपन को पता है दोस्तों ऑनर किलिंग, लड़कियों को मारना, ये जो मतलब शिशु वध, ये सब जो जहाँ होते हैं वो हरियाणा ही सबसे ऊपर है। तो सबसे कम महिलाएं हैं हरियाणा में। उसके बाद भी जम्मू कश्मीर में, क्योंकि जम्मू कश्मीर में भी महिलाओं को बहुत कम सेफ माहौल मिल पाता है, इसलिए लड़कियों की संख्या उधर बहुत कम है। फिर सिक्किम में और फिर पंजाब में। तो हम जम्मू से पंजाब गए, हाँ देखो अब लिंगानुपात कम है मतलब लड़कियां नहीं हैं, लड़कियां नहीं हैं तो क्या होता है, रिश्ते ही नहीं होते वहाँ पे, बहुत सारे लोग तो कंवारे ही रह जाते हैं, है ना। फिर वो क्या करते हैं, लड़कियों को ढूंढते ढूंढते, जैसे हमारे रिश्ते करने हैं तो शादी करनी है, तो शादी के लिए लड़कियां ढूंढते ढूंढते वो जम्मू तक गए। तो हम जम्मू से पंजाब जम्मू से पंजाब गए, तो हम मतलब हरियाणा, जम्मू मतलब जम्मू कश्मीर, से मतलब सिक्किम, पंजाब मतलब पंजाब। तो इस तरह से आप याद कर सकते हो। तो ये हो गया हमारा लिंग नौ सौ तैंतालीस हमारा लिंगानुपात है। सर्वाधिक लिंगानुपात केरल में और सबसे कम लिंगानुपात है हरियाणा में। चार मैं इसलिए बता रही हूँ दोस्तों, आप एक एक भी याद रख लोगे तो सफिशिएंट है, है ना। लेकिन क्या होता है, कई बार बहुत हार्ड पेपर बनाने की कोशिश की जाती है तो चारों राज्य दे देते हैं और इन्हें कहते हैं ऊपर से नीचे जचाओ, है ना, सबसे ज़्यादा से सबसे कम लिंगानुपात वाले, इस तरह से पूछ लेते हैं। इसलिए मैं हर चीज़ का चार चार चीज़ें आपको याद करवा रही हूँ। अब एक लास्ट बच जाता है साक्षरता। तो देखो दोस्तों, हमारी साक्षरता है तिहत्तर परसेंट। भारत में औसत साक्षरता कितनी है, तिहत्तर पॉइंट जीरो परसेंट। इसमें भी पुरुषों की साक्षरता है दोस्तों अस्सी पॉइंट नौ परसेंट और महिलाएं साक्षर हैं हमारे यहाँ पे चौंसठ पॉइंट छः परसेंट। तीनों चीज़ें आपको याद रखनी है कि हमारी औसत साक्षरता तो है तिहत्तर परसेंट, ठीक है, पुरुष हैं अस्सी पॉइंट नौ परसेंट साक्षर और महिलाएं बहुत कम हैं, चौंसठ पॉइंट छः परसेंट ही महिलाएं साक्षर हैं, ठीक है। अब देखिए अधिकतम साक्षरता वाले चार ज़िले देखिए, आपको वैसे ही याद रखना है। देखो कि लिंगानुपात सबसे ज़्यादा कहाँ था, केरल में, तो लिंगानुपात सबसे ज़्यादा वहीं होगा जहाँ पढ़े लिखे लोग होंगे, वही बेटे बेटियों में फ़र्क नहीं करेंगे। तो फिर केरल हो गया सबसे ज़्यादा, फिर है मिजोरम, फिर है गोवा और फिर है त्रिपुरा।
अब है इसकी तो मेरे पास ट्रिक नहीं है दोस्तों, याद ही करना पड़ेगा। केरल, मिजोरम, गोवा और त्रिपुरा। थोड़ा सा आप याद कर सकते हो कि देखो मिजोरम वगैरह जो राज्य हैं वहाँ पे एक तो सुविधाएं कम है कि वो लड़कियों को मरवा सकें, जैसे कि ये जो गर्भपात करवाते हैं पहले ही मतलब पता चल जाता है लड़का है लड़की है ना, तो एक तो सुविधाएं कम है। दूसरा वहाँ पे ईसाई प्रथा है है ना, तो ऐसा कुछ है नहीं क्योंकि उधर बहुत सारे लोग दोस्तों क्रिश्चियन हैं, तो वो मतलब शिक्षित भी ज़्यादा हैं और अच्छा मतलब लोग कम हैं वहाँ पे, लेकिन अच्छा है वहाँ माहौल, इतना बुरा नहीं है। तो थोड़ा सा आप इसलिए बता रही हूँ कि थोड़ा सा दिमाग में रह जाए कि पहला केरल, दूसरा मिजोरम, तीसरा गोवा। गोवा तो आपने पढ़ा ही है कि कितना डेवलप्ड है अपना गोवा। जैसे गोवा जाते हैं तो यूँ लगता है जैसे अपन कहीं फॉरेन में आए हों, है ना। और तीसरा है त्रिपुरा, चौथा है त्रिपुरा, है ना। तो चार है केरल, मिजोरम, गोवा, त्रिपुरा, जहाँ पे सबसे ज़्यादा साक्षरता है। और सबसे कम साक्षरता कहाँ है? अपना बिहार ही है दोस्तों सबसे कम साक्षरता वाला राज्य। फिर है अरुणाचल, फिर है राजस्थान और फिर है झारखंड। राजस्थान भी कम नहीं है दोस्तों, थर्ड नंबर पे है राजस्थान सबसे कम साक्षरता में, ठीक है। राजस्थान से पहले कौन सा है? बिहार और अरुणाचल, और राजस्थान के बाद में कौन सा है? झारखंड। तो कम साक्षरता वाले बिहार, अरुणाचल, राजस्थान और झारखंड, और अधिक साक्षरता वाले केरल, मिजोरम, गोवा और त्रिपुरा। और अगर कोई आपसे पूछे कि अधिकतम पुरुष साक्षरता कहाँ है, तो सेम ही है, जहाँ पे अधिकतम साक्षरता है दोस्तों वही चार राज्यों में अधिकतम पुरुष साक्षरता। और कोई आपसे पूछे कि अधिकतम महिला साक्षरता कहाँ है, तो इन्हीं सेम जो चार राज्य साक्षरता में आगे हैं, यहाँ पे ही महिला साक्षरता ज़्यादा है। इधर दोस्तों की जनगणना आपको समझ में भी आई होगी, याद भी हुई होगी, और अगर एक बार में नहीं याद हो तो वीडियो को रिवाइज़ कर करके दो तीन बार देखिएगा, मेरा वादा है कि आपको याद हो जाएगी और इससे बाहर जनगणना में से क्वेश्चन आना नहीं है। तो अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ चैनल को लाइक करें, वीडियो को लाइक करें, चैनल को शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। Thank you very much.